दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एनालाइज करेंगे infibeam avenues लिमिटेड। आप देखेंगे इस कंपनी ने एक हाई बनाया, उसके बाद इस कंपनी में सेलिंग प्रेशर आपको देखने को मिला और यह कंपनी अपने हाई से नीचे भी गया, इस कंपनी में गिरावट देखने को मिला। उसके बाद कंपनी ने सपोर्ट लिया और अगेन बाउंस बैक करना स्टार्ट किया। कंपनी में फिर से आपको एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में जो लोग भी इस कंपनी को बाई करना चाहते हैं उन्हें किस प्राइस पे इस कंपनी को बाई करना चाहिए, क्या टारगेट होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा, और जो लोग इस कंपनी में ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं, चाहे वो लॉस में हो चाहे वो प्रॉफिट में हो, उन्हें क्या करना चाहिए, सब कुछ डिटेल में एनालाइज करके हम आपको इस वीडियो के अंदर बताएंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट मिस ना करें। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। तो देखते हैं इस कंपनी के डिटेल को। सबसे पहले अगर इस कंपनी के आज के क्लोजिंग की हम बात करें तो आप देखेंगे यह कंपनी अट्ठारह रुपये के पास में क्लोज हुआ है। वहीं अगर इस कंपनी के ग्रोथ की बात करें तो चार परसेंट पाँच परसेंट के ऊपर जाकर यह कंपनी क्लोज हुआ है। अगर इस कंपनी के यहाँ से ऊपर टारगेट की हम बात करें तो आपको ये लेवल देखने को मिलेगा, यानी बीस रुपए के पास में। कंपनी जैसे बीस रुपए को क्रॉस करके उसके ऊपर निकलता है तो आपको तेईस से चौबीस रुपए का अगला टारगेट देखने को मिल जाएगा शॉर्ट टर्म में। लेकिन अगर यह कंपनी बीस रुपए के पास में अगेन रेजिस्टेंस फेस करता है और वहां से नीचे आता है तो इस कंपनी का जो सपोर्ट लेवल होगा, जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है वो है अठारह रुपये का पहला, और कंपनी जैसे उसको ब्रेक करके उसके नीचे जाता है तो सोलह रुपये का लास्ट। यानी जब इस कंपनी में गिरावट आपको देखने को मिल रहा है तो उस टाइम आपको बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है। अठारह रुपये के पास आपको अपना स्टॉप लॉस लगाना है, उस कंपनी को कंटिन्यू करना है। अगर आप थोड़ा सा रिस्क और लेना चाहते हैं तो सोलह रुपये लास्ट प्राइस होगा, सोलह रुपये में स्टॉप लॉस लगाइए, स्ट्रिक्टली फॉलो करिए और उसके नीचे अगर यह कंपनी जाता है तो इस कंपनी से निकलने की तैयारी कर लें। एक और स्टॉप लॉस आप इस कंपनी में लगा सकते हैं जो कि इस कंपनी का पचास का आर एस I level है। कंपनी जैसे उसको ब्रेक करके उसके नीचे जाता है तो तुरंत इस कंपनी से निकलने की तैयारी आप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.